Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों को बहुत ही easy और बहुत ही टेस्टी recipe लेकर आई हूँ, जो कोई भी बिगनर भी बना सकते हैं और ये बहुत ही टेस्टी है। ये recipe एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि ये recipe खाने के बाद आप कभी मार्केट से समोसा और कचौड़ी बिल्कुल लाने नहीं जाएंगे और बनाना बहुत ही आसान है। दो कटोरी गेहूं का आटा ले लें, क्योंकि जो हम रोटी खाते हैं ना उसी का ये recipe बनेगा और बहुत ही easy तरीके से बनेगा। तो सबसे पहले इसमें थोड़ा सा अजवाइन डाल दें, वन फोर्थ चम्मच, कि अजवाइन से बहुत अच्छा खुशबू आता है। हल्का सा उसमें नमक डाल दें। और नमक डालने के बाद थोड़ा सा मैं यहाँ पे रिफाइंड ऑयल डाल रही हूँ। आप इसके जगह पे थोड़ा सा घी भी डाल सकते हैं, आपकी पसंद है, जो जैसा मन करे वैसा डालें आप। तो दो चम्मच तीन चम्मच यहाँ पे तेल डाल दें, बहुत ज़्यादा मोयम नहीं डालना है, बस इतना ही डालना है कि ताकि आटा एकदम अंदर से थोड़ा नरम हो जाए बस। तो इस तरह से आप अच्छे से उसको मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद आप थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए एक डो तैयार कर लें। आटा का एक अच्छा सा डो तैयार कर लें, जैसे हम लोग पूड़ी बनाते हैं ना उसी तरह से, कि बेलने में भी आराम हो और ज़्यादा स्मूथली एकदम हम बेला जा सकते हैं। तो इस तरह से आप एकदम ये डो को तैयार कर लें। बहुत टेस्टी है, एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करें, तभी पता चलेगा। और ये देखिए डो बन गया है। अब इससे ज़्यादा हमें टाइट नहीं करना है डो को, एकदम अच्छा परफेक्ट बन गया है। अब इसे आप 10 मिनट के लिए मैं यहाँ पे ढककर छोड़ दे रही हूँ। चलिए तब तक के लिए और कुछ तैयारी कर लेते हैं। दो आलू है, दो आलू को आप इसमें ग्रेट कर लें। और जो लहसुन प्याज नहीं खाते हैं ना, वो भी ये recipe बनाएंगे और इन्जॉय करेंगे। तो दो ग्रेट कर लेना है, उसमें कुछ मसाले डालना है। यहाँ पर दो चम्मच मैं चावल का आटा डाल रही हूँ। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो कॉर्नफ्लोर का पाउडर भी आप दो ढाई चम्मच डाल सकते हैं। वन फोर्थ यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। मिर्ची अपने हिसाब से अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच भुन भुना हुआ धनिए का पाउडर और आधा चम्मच छोटे छोटे चम्मच से जीरा पाउडर, वो भी रोस्ट किया हुआ है। वन फोर्थ काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच सौंफ पाउडर और एक चम्मच छोटा चम्मच से आपका चाट मसाला। चाट मसाला तो ज़रूर डालिएगा, पूरे मसाले को डालिएगा, कोई भी स्किप नहीं करेंगे। कसूरी मेथी थोड़ा सा डालें, इसमें कसूरी मेथी का फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता है। और मैं बोली हूँ कि समोसे और कचौड़ी तो दोनों से मिलता हुआ ये एक अलग तरह का फ्लेवर आएगा और बहुत ही अच्छा। थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा धनिया का पत्ता डालते हुए अच्छे से उसको मिक्स करके आप रख लें, क्योंकि इतना मतलब कि मसाले का खुशबू आ रहा है ना कि मसाले से ही तो टेस्ट बढ़ता है। और ये देखिए डो एकदम मतलब कि 10 मिनट हो गया है। तो अब इसे थोड़ा सा मैं अपने हाथों से मिक्स कर ले रही हूँ ताकि ऊपर से भी ये नरम हो जाए। एक बड़ा सा आप पेड़ा लें, उसको पेड़ा अच्छे से बना लेना, जैसे हम रोटी बनाते हैं ना तो उससे थोड़ा सा आप बड़ा लें। अगर आपके पास बड़ा चकला है तो बहुत बड़ा आप ले सकते हैं, बेल सकते हैं तो उतना बड़ा भी आप बना सकते हैं। तो मेरे पास जो चकला है उसी हिसाब से मैं ली हूँ लोई को। और सूखा आटा लगाते हुए अच्छे से आप उसको बेलें। सूखा आटा लगाने से ना आपका चकला में रोटी चिपकेगा नहीं और फटाफट बेला जाएगा। तो बहुत कम समय में ये recipe बनकर रेडी होता है। तो ये सूखा आटा लगाएं और फटाफट चारों तरफ से बेल लें। और इसका मैं थिकनेस दिखा रही हूँ, किनारे किनारे से थोड़ा सा मोटा लग रहा है तो आप मैं इसको थोड़ा सा और फैला ले रही हूँ। और इस तरह से आप फैला लें। और चारों तरफ से देखिए मैं फैला ली हूँ। अब इसमें आप जो मसाले आलू का बनाए हैं उसको फिल करते जाएं, चारों तरफ से अच्छे से स्प्रेड कर दें। जितना आलू स्प्रेड करेंगे उतना ही खाने में मज़ा आएगा। तो इस तरह से आप आलू को स्प्रेड करते जाएं। ये देखिए स्प्रेड हो गया है और मैं अब इससे हाथ से नहीं कर रही हूँ, इसको आप किसी भी लेकर उससे फैला लें। थोड़ा सा उसको टचअप करना है, बाकी तो वो फैला हुआ है। तो इस तरह से फैला लेना है। अब आप पिज़्ज़ा कटर ले लें, पिज़्ज़ा कटर से बीच में काटें। पिज़्ज़ा कटर नहीं है तो आप आ, कोई भी चाकू ले लें, घर में जो भी है आपके पास उससे आप काट लें। तो दोनों तरफ से बीच बीच से काटना है। फिर उसके बाद बीच से इस तरह से ट्रायंगल शेप मैं दे रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी शेप दे सकते हैं जो आपको पसंद है। तो इस तरह से ट्रायंगल शेप आप काट लें। और काटने के बाद देखिए अब बताती हूँ मैं कैसे करना है। और घबराए नहीं, समोसा से बड़ा जल्दी बनता है ये, फटाफट। अगर बॉयल आलू है ना तो फटाफट बन जाएगा। ये देखिए ऊपर से जिधर से पतला है उधर से आप मोड़ कर दो तरह से मैं बताऊंगी। ये देखिए सेट हो गया है। अब ये ना फटेगा और ना टूटेगा, ना तेल में छानने में बाहर निकलेगा। ये सेट हो गया तो सेट हो गया। बस इस तरह से आप सारे बना लें, बनाकर एक प्लेट में रख लें।
है ना मज़ेदार recipe? देखिए कितना जल्दी और टेस्ट आपका कचौड़ी समोसे से भी ज़्यादा अच्छा और बनाने में बहुत कम समय, क्योंकि आजकल लोगों के पास बिल्कुल टाइम नहीं होता कि समोसा कौन बनाए, कितना टाइम लगेगा, ये करे। आटा गूंदे, आलू बॉयल करके रखें और फटाफट कच्चे आलू में मतलब कि बॉयल किया हुआ उसी में फटाफट बना लेना है। दूसरा भी मैं दिखा रही हूँ। अब इसे ऊपर से आप उसको फोल्ड करें, क्यों? क्योंकि देखिए ये अलग ही डिज़ाइन बनेगा। अभी मैं इसको दिखा रही हूँ, जिधर चौड़ा ज़्यादा है उसी तरफ से आप फोल्ड करें। ये देखिए बहुत आराम से बन जाता है, कोई भी बिगनर भी बना सकता है, जिसको cooking नहीं आता है ना वो भी देखकर बना सकता है। तो अब मैं दूसरा डिज़ाइन बना दी हूँ। दोनों डिज़ाइन है, जो आपको पसंद है आप बना सकते हैं, या फिर अपने मन से कोई भी डिज़ाइन आप बना सकते हैं। तो इस तरह से सारा मैं, मैं बना ली हूँ। और अब एक कढ़ाई लेना है, कढ़ाई में तेल डालना है। तेल उतना ही डालें जितना में वो अच्छे से डिप हो जाए। और तेल जब गर्म हो जाए तो लो मीडियम करके धीरे धीरे इसको डालें। धीरे धीरे डालने के बाद इसको लो मीडियम पे पकाएं, क्योंकि ज़्यादा हाई पे आप पकाएंगे ना तो ऊपर ऊपर जल जाएगा और आटे का बना हुआ है तो थोड़ा सा टाइम लगेगा पकने में। और एक मिनट के लिए आप छोड़ दें और उसके बाद इसको पलट पलट के चारों तरफ से सेक लें। देखिए कितना झटपट बनकर रेडी हो गया है। और ये recipe आप कोई भी छोटे-मोटे घर में पार्टी कर रहे हैं उसमें भी आप बहुत आराम से बना सकते हैं। सबको बहुत पसंद आएगा। अगर आप स्टार्टर में ये बना के देंगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा कॉफ़ी चाय के साथ। और बनाने में भी बहुत easy है, कोई भी बना सकता है। बना के ढेर सारा आप आधा घंटा में रख सकते हैं। बस बेलना है, काटना है, फिल करके आप बस हो गया फटाफट। और ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। देखिए तेल एकदम साफ़ है ना, कहीं कोई भी एक भी आलू नहीं निकला है, क्योंकि उसमें आप राइस का मतलब कि चावल का आटा डाल दें या कॉर्नफ्लोर डाल दें तो वो अच्छे से चिपक जाता है। यही ट्रिक है। तो इस ट्रिक से आप बनाएं और मसाले का फ्लेवर भी बहुत अच्छा है। और एक चीज़ आप लोग चेंज कर रहेंगे, क्योंकि अगर मान लीजिए पार्टी के लिए बना रहे हैं तो आप गेहूं के जगह पे मैदा का बना लें, देखने में भी वाइट वाइट लगेगा और खाने में भी सबको बहुत अच्छा लगेगा। ये तो मैं छोटे-छोटे बच्चों जो लंच वापस लेकर आते हैं, खाते नहीं हैं, तो आप इस तरह से ट्राई कर सकती हैं और उसे बनाकर दे सकती हैं। पूरी सब्ज़ी अलग-अलग बनाने का मन नहीं है, आलू हमेशा घर में भरा रहता है उबाल के, बस आलू लें, मसल लें और ऐसे बनाकर आप छान कर दे सकती हैं। अब मैं तोड़ के दिखा रही हूँ, बहुत मस्त है ये देखिए। और एक एक जगह पे आलू एक एक बाइट में आएगा और आलू के साथ वो मसाले का जो फ्लेवर है ना, बहुत ही अमेजिंग है। तो एक बार आप लोग मेरे कहने से ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी है। और सॉस के साथ, धनिया की चटनी के साथ जैसे खाना है, हरी मिर्च लें या मिर्च को भी फ्राई कर लें और शाम को चाय के साथ मस्त नाश्ता है। तो कैसा लगा ये वीडियो आप लोग ज़रूर बोलेंगे और मेरी recipe को एक बार ज़रूर आप लोग ट्राई करें, बहुत ही अच्छा है, बहुत ही लाइट है। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।